यारा खुद पे भरोसा कर, यारा खुद पे भरोसा कर, तेरे तैयारी शानदार है, अब कोई परीक्षा कठिन नहीं, तेरे हौसलों से बेड़ा पार है, तेरे हौसलों से बेड़ा पार है। नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका SAMPRESANA With SS में। मैं हूं आपका दोस्त Dr.SS TRIPATHI. साथियों, इस समय पूरे देश में परीक्षाओं की धूम है। स्टूडेंट्स, पेरेंट्स, टीचर सभी इसी गुंताड़े में लगे हैं कि किस प्रकार अपना बेस्ट दें। इसी बीच मेरे पास तमाम स्टूडेंट्स के मैसेज आए, कॉल आई, ईमेल्स आए कि सर हमारा पिछला एग्ज़ाम कुछ अच्छा नहीं हुआ, या किसी ने लिखा कि हम और बेटर करना चाहते हैं, तो किसी ने लिखा हम पिछले नुकसान की भरपाई करना चाहते हैं, कंपनसेट करना चाहते हैं, तो किसी ने लिखा हम और बेटर स्कोर करना चाहते हैं। तो इन्हीं तमाम सवालों के जवाब लेकर मैं हाजिर हूँ एक खास वीडियो के साथ, जिसका नाम है Exam Gurumantra, यानी परीक्षा गुरुमंत्र G 20। तो इसके साथ साथ मैं आपको यह भी याद दिलाना चाहूँगा कि आप SampresanaWithSS को अपना स्नेह देते रहें, लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट के रूप में। और यह भी आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आपको परीक्षा से संबंधित ऐसे ही और ज्ञानवर्धक वीडियो देखने हैं तो हमारे चैनल पर विजिट करें, वहाँ एक से बढ़कर एक शानदार परीक्षा संबंधी वीडियो आपके लिए मौजूद है। तो देर ना करते हुए आपके सामने हाजिर है G 20 यानी परीक्षा गुरुमंत्र 20। सबसे पहली बात तो मैं साथियों यही कहना चाहूँगा कि आप अपना कॉन्फिडेंस बनाए रखें, खुद को तैयार करके रखें, किसी से खुद को कंपेयर ना करें और रिलैक्स रहें। दूसरी बात, बेकार की चिंता, तनाव, घबराहट, ओवर थिंकिंग, निगेटिविटी से बचें, खुद को पॉजिटिव रखें। तीसरी बात है, आप आशावादी बने और खुद से कहें कि मैं तैयार हूं और सब कुछ हो जाएगा, या मैं सब कुछ कर लूंगा, या मैं सब कुछ कर लूंगी। सोशल मीडिया, फ़ोन से आप दूरी बनाए रखें, क्योंकि एक बार आपके हाथ में फ़ोन आया तो आप ये समझिए कि आपके सारे संकल्प, सारे सपने हवा, और आप फ़ोन में ही बिजी होकर रह जाएंगे, उसी में उलझ कर रह जाएंगे। सो अवॉइड सेल फोन्स। इसके बाद आता है कि एग्ज़ाम डेज में भी आप पाँच छः घंटे की नींद जरूर लें। खाना समय पर खाएं और हल्का खाना खाएं। एकाग्रता के लिए आप घर पर ही पाँच दस मिनट योगा, व्यायाम अवश्य करें ताकि आपका मन एकाग्र रहे, शांत रहे और आपका मन पढ़ाई में और अच्छे से लगे।
एग्ज़ाम वाले दिन भी मैं आपको सलाह दूंगा कि एक दो घंटे पहले आप अपनी किताबें छोड़ दें और रिलैक्स होकर और कामों में लग जाएं और तैयारी में लग जाएं, क्योंकि आपके माइंड को भी अल्टीमेटली दो तीन घंटे का रेस्ट चाहिए होगा, तभी तो वो परीक्षा में तीन घंटे लगातार आपका साथ दे पाएगा। तो इस बात का खास ध्यान रखें। आलतू पालतू आप घूमें नहीं, चोट चपेट वाहन दुर्घटना आदि से खुद को बचाए रखें, बीमारियों के को भी न्योता ना दें, ऊटपटांग चीजें ना खाएं। अच्छी तैयारी करके जाएं और मन में संकल्प धरें कि आप सारे क्वेश्चन करके आएंगे। और जब आपको क्वेश्चन पेपर मिले तो मैं समझता हूं कि आपको कम से कम दो बार क्वेश्चन पेपर अच्छे से पढ़ लेना चाहिए और समझ लेना चाहिए। उसके बाद आप उत्तर लिखना शुरू करें। शुरुआत हमेशा आप अपने इजी क्वेश्चन से ही करें ताकि चेकर पर आपका इंप्रेशन अच्छा बना रहे। और राइटिंग यथासंभव साफ लिखने का प्रयास करें, पठनीय हो और एग्जामिनर को भी समझने में आसानी हो। आंसर आप साफ सुथरे लिखें, पॉइंट वाइज लिखें, स्टेप वाइज लिखें और एक क्वेश्चन के बाद एक दो लाइनें जरूर छोड़ें ताकि एग्जामिनर को पता रहे कि अब आपने दूसरा क्वेश्चन शुरू कर दिया है। और एक चीज और आपको अपने माइंड में बिठा के रखना है कि जो कुछ हम आंसर शीट में लिखेंगे उसी पर अल्टीमेटली नंबर मिलने हैं, इसलिए आंसर शीट में आप जितना जरूरी हो उतना अवश्य लिखें और जो क्वेश्चन आपको नहीं आते हैं उनके बारे में भी कुछ न कुछ अवश्य लिखें। आपको सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, कोई क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, भले ही आप मन से बनाकर ही क्यों ना लिखें। आजकल एग्जाम्स में ये पैटर्न चल पड़ा है कि भाषा काफ़ी घुमावदार होती है, क्वेश्चंस काफ़ी घुमा फिरा कर पूछे जाते हैं, तो आपको समझदारी दिखानी है, भाषा के घुमाव फिराव को समझना है और अच्छी तरह समझकर ही यथोचित उत्तर लिखें। जितना पूछा जाए उतना ही लिखें। और अगर आपके पास लास्ट में टाइम कम बचा है, क्वेश्चन ज़्यादा है, तो मेरी सलाह है कि आप जो भी क्वेश्चन बचे हैं सबको अटेम्प्ट करें, भले ही उनमें थोड़ा-थोड़ा ही क्यों ना लिखें। इससे आप देखेंगे आप फिर भी एक क्वेश्चन की तुलना में ज़्यादा अच्छा स्कोर कर पाएंगे। और नकल के चक्कर में आप बिल्कुल भी ना पड़ें, क्योंकि नकल ना सिर्फ आपकी एकाग्रता भंग करती है बल्कि उन क्वेश्चनों में भी बाधा पहुंचाती है जो क्वेश्चन आप याद करके आए हैं। हो सकता है आप नकल के चक्कर में उन्हें ही भूल जाएं। और अगर कोई चीज़ आप भूल रहे हों एग्जामिनेशन हॉल में तो एक दो मिनट शांत चित्त होकर बैठ जाएं, अपने माइंड को रिफ्रेश करें, देखेंगे कि आपको कुछ न कुछ याद आएगा और आप आंसर लिख पाएंगे।
और यह भी एक चीज़ ज़रूर बताना चाहूँगा कि लास्ट में पेपर ख़त्म होने से पहले पाँच सात मिनट एक्स्ट्रा ज़रूर अपने पास रखें, ताकि एक बार आप अपनी पूरी आंसर शीट को अच्छे से चेक कर सकें कि कोई चीज़ मिसिंग तो नहीं है, आपने ग्राफ, एक्स्ट्रा शीट, मैप यथोचित बांध दिए हैं नहीं दिए। इसके बाद आप अपनी जो है इन्विजिलेटर को कॉपी देकर बैठ सकते हैं। और लास्ट में मैं यही कहना चाहूँगा कि इन 20 पॉइंट्स को अगर आप याद रखेंगे तो मेरा मानना है कि निश्चित तौर पर आपकी परीक्षा की तैयारी में कुछ न कुछ मदद अवश्य होगी, आपको कुछ न कुछ लाभ अवश्य होगा। अब काफ़ी विद्यार्थी हमसे पूछते हैं कि सर कोई सफलता के लिए हमें कोई मंत्र बताइए, कोई उपाय बताइए। तो यदि आप उचित समझें तो मेरा सुझाव है कि लिखना प्रारंभ करने से पूर्व आप एक दो मिनट के लिए भगवान, अल्लाह, वाहेगुरु, जीसस, जिन किसी देवी देवता को मानते हैं, पैगंबर को मानते हैं, उनका ध्यान करें। यदि आप किसी को नहीं मानते तो आप अपने माता-पिता के नाम का श्रद्धापूर्वक स्मरण करें और फिर लिखना शुरू करें, तो आप देखेंगे कि आपकी सफलता शानदार होगी और आप अच्छे अंक का अर्जन करेंगे। मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट।